नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं सुरीली आवाज़ के जादूगर, melody king, Indian playback singer Mohammed Aziz साहब और बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध निर्माता, निर्देशक व अभिनेता रणधीर कपूर साहब का। और दोस्तों, आज है रणधीर कपूर साहब का जन्मदिन। 15 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को रणधीर कपूर साहब का जन्म बॉम्बे में हुआ था और आज वे चौहत्तर साल के हो गए हैं। तो आज हम लोग रणधीर कपूर साहब के जन्मदिन स्पेशल में यही जानेंगे कि क्या मोहम्मद अजीज साहब ने रणधीर कपूर साहब के लिए अपनी आवाज़ दिया था कि नहीं दिया था। तो दोस्तों, आप लोगों ने टाइटल तो देखा ही है, टाइटल में लिखा है क्या मोहम्मद अजीज साहब ने रणधीर कपूर साहब के लिए अपनी आवाज़ दिया था कि नहीं दिया था। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, मोहम्मद अजीज साहब ने रणधीर कपूर साहब के लिए अपनी आवाज़ नहीं दिया था, लेकिन उनके निर्माता निर्देशक फिल्म में अपनी आवाज़ दी है। आप लोगों को उन्नीस सौ इक्यानवे की फिल्म हीना तो याद ही होगा, ये फिल्म सुपर डुपर हिट हुआ था और इस फिल्म का डायरेक्टर और प्रोड्यूसर रणधीर कपूर साहब ही हैं। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, इस फिल्म का डायरेक्टर पहले राज कपूर साहब थे, लेकिन उनके निधन हो जाने की वजह से फिर इस फिल्म को डायरेक्ट किया उनके बेटे रणधीर कपूर साहब ने। और इस फिल्म का प्रोड्यूसर रणधीर कपूर साहब और राजीव कपूर साहब थे। जो राजीव कपूर साहब जो हैं वो अभी कुछ दिन पहले ही इस दुनिया से अलविदा कह गए, वे भी इस फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे थे। और दोस्तों, इस फिल्म में मोहम्मद अजीज साहब ने तीन गीत गाए थे। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कौन-कौन से गीत है। पहला है vasmalle vasmalle, और ये गीत काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई। और इस गीत के साथ ही आप लोगों को main hun khud rang heena तो याद ही होगा। ये गीत इस फिल्म का सबसे ज़्यादा पॉपुलर गीत है और इस गीत को मोहम्मद अजीज साहब ने सैड वर्जन में गाया था। इसके साथ ही लता मंगेशकर जी के साथ भी गाया, जिसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया।
खुश रंग हीना।
और इस गीत के साथ ही marhaba saydi जैसे गीतों को मोहम्मद अजीज साहब ने हीना फिल्म में अपनी आवाज़ दी, जिसे पब्लिक बहुत ही ज़्यादा पसंद किया और आज भी पसंद कर रहे हैं। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, मोहम्मद अजीज साहब ने रणधीर कपूर साहब के लिए अपनी आवाज़ नहीं दिया था, बल्कि उनके डायरेक्टर और प्रोड्यूसर फिल्म में अपनी आवाज़ दी है, जिसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया। और आज है बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध निर्माता, निर्देशक व अभिनेता रणधीर कपूर साहब का जन्मदिन और आज वे चौहत्तर साल के हो गए हैं। तो हम लोगों के तरफ से रणधीर कपूर साहब को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई और वे जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thanks दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।